अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बिना चावल के सुपर टेस्टी खीर। ये इतनी टेस्टी होती है कि अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना तो इसे आप बार बार बनाना चाहेंगे और ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। तो बिना देर किए हुए चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। खीर बनाने के लिए हम यहाँ पर आधा लीटर दूध ले लिए हैं। इसे हम गैस के ऊपर रख देंगे गर्म होने के लिए। तो यहाँ पर हम गैस के ऊपर रख दिए हैं, इसे गर्म होने देते हैं। यहाँ पर हमने 15-16 बादाम ले लिए हैं, जिसे हमने 1-2 घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिए थे। अब इसका हम छिलका निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे छिलके निकाल लिए हैं। अब एक मिक्सर जार ले लेंगे और इसमें डाल के इसका बारीक हम पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे बारीक पीस लिया है। अब यहाँ पर हमने 1/3 कप चीनी ले लिया है। चीनी यहाँ पर आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर लेंगे मेन Ingredients. जी हाँ, यहाँ पर लेंगे 2 चम्मच suji, जिसे हम rawa भी कहते हैं। यहाँ पर आप कोशिश करें कि जो मोटी वाली suji आती है ना, वो suji लें। तो यहाँ पर हम 2 चम्मच suji ले लिए हैं। अब इधर दूध चेक कर लेते हैं, तो दूध में भी बॉयल आ गया है। अब इसमें हम suji डाल देंगे और suji डाल के यहाँ पर इसे कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना पड़े। ये देखिए इस तरह से चलाते रहिए। अब इसमें डालेंगे 2 हरी इलायची। अब इसे हम 7-8 मिनट तक इसे पका लेंगे। तो यहाँ देखिए 7 से 8 मिनट हो गए हैं। खीर देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है। अब इस स्टेज पे हम चीनी डाल देंगे और चीनी डाल के हम इसे 2 मिनट तक और पका लेंगे। अब इसमें डाल देंगे बादाम का पेस्ट जो पहले से हम पीस के रखे थे और इसे डाल के हम 2 मिनट और पका लेंगे। अब यहाँ पर 2 मिनट हो चुके हैं, खीर बन के रेडी हो चुका है। अब इस स्टेज पर गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो इलायची है इसे हम निकाल देंगे क्योंकि इसका जो फ्लेवर था वो इसमें आ गया है, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए फ्रिज में रखे हुए आधे घंटे हो गए हैं, खीर अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए, एकदम दानेदार बिना चावल का खीर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी एंड सुपर डिलीशियस बनके तैयार हुई है। इसका टेस्ट तो तभी पता चलेगा जब इसे आप एक बार बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। तो इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से आप ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन बटन है उसे भी आप एक बार ज़रूर दबाएं ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।